नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस YouTube channel learn till life में। आज है 19 मार्च और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखते हैं आज का वर्ड। आज का पहला वर्ड है स्लीव। क्या है? स्लीव। स्लीव की बात करें तो ये एक नाउन है, ठीक है। स्लीव क्या है? एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है ए लार्ज नंबर ऑफ और क्वांटिटी ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज़ का क्या होना, लार्ज नंबर में अवेलेबल होना, किसी चीज़ के क्वांटिटी में, मतलब उसके वो ज़्यादा क्वांटिटी में होना, यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में होना। तो कोई ज़्यादा मात्रा में हो यानी कि वो क्या होता है, प्रचुर मात्रा में होता है। क्या होता है कि वो प्रचुर मात्रा में होता है, ठीक है। तो प्रचुरता इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। अगर सिनोनिम्स की बात की जाए तो प्लेंटी हो सकता है, वाइड वेराइटी हो सकता है, लॉट हो सकता है, ठीक है, वाइड वेराइटी हो सकता है, ये वाइड वेराइटी एक ही में हो जाएगा, ठीक है, वाइड वेराइटी, लॉट हो सकता है, डाइवर्सिटी हो सकता है या फिर रेंज हो सकता है। ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए, plenty, wide variety, lot, diversity और रेंज, ये क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड है हॉन्चस। क्या है? हॉन्चस। हॉन्चस एक नाउन है, ठीक है। हॉन्चस का एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है ए लीडर और manager, the person in charge, यानी कि एक लीडर या वो मैनेजर हो, ठीक है, एक ली, ये लीडर, एक लीडर हो या मैनेजर हो, जो, जो क्या हो, वो पर्सन क्या हो, चार्ज में हो, यानी कि जिसके पास थोड़ा सा पावर हो किसी चीज़ का, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो सकता है, प्रमुख। जो पावर में होता है उसको क्या बोलते हैं कि प्रमुख है, ठीक है, वो प्रमुख है, सबसे प्रमुख है। अगर सिनोनिम्स की बात की जाए तो चीफ हो सकता है, हेड हो सकता है या फिर प्रिंसिपल हो सकता है, ठीक है। चीफ, हेड और प्रिंसिपल। देखिए प्रिंसिपल दो होता है, एक ये वाला प्रिंसिपल और एक ये वाला P R I N C I P L E. तो ये दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। इसका मतलब सिद्धांत होता है, क्या होता है, सिद्धांत, और इसका मतलब प्रिंसिपल सर जो हमारे स्कूल में हुआ करते थे, ठीक है, यानी कि प्रमुख। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, टेलिंग। टेलिंग क्या है, एक एडजेक्टिव है। टेलिंग क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है हैविंग ए स्ट्रॉन्ग और इम्पोर्टेंट इफेक्ट, यानी कि किसी के पास क्या होना, स्ट्रॉन्ग और इम्पोर्टेंट इफेक्ट होना, ठीक है। इफेक्ट मतलब प्रभाव, यानी कि जिसका प्रभाव क्या हो, महत्वपूर्ण हो और स्ट्रांग हो। तो इसका प्रभाव जिसका महत्वपूर्ण होगा या, या स्ट्रांग होगा वो कैसा इंसान हो सकता है, तो प्रभावशाली हो सकता है, ठीक है, यानी कि उससे सब कोई प्रभावित हो सकता है, ठीक है। अगर सिनोनिम्स की बात की जाए तो इफेक्टिव हो सकता है, रिवीलिंग हो सकता है, सिग्निफिकेंट हो सकता है या फिर वेटी हो सकता है। ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए, इफेक्टिव, रिवीलिंग, सिग्निफिकेंट और वेटी, ये क्या हो गया इसके सिनोनिम्स। वर्ड क्या है, टेलिंग। टेलिंग मतलब प्रभावशाली। नेक्स्ट वर्ड देखा जाए तो नेक्स्ट वर्ड है जोल्ट। क्या है, जोल्ट। जोल्ट एक नाउन है, ठीक है। जोल्ट एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है एन अनप्लीजेंट सरप्राइज और शॉक, यानी कि एक ऐसा सरप्राइज।
या शॉक जो क्या हो अनप्लीजेंट हो, यानी कि जो सुखद नहीं हो, दुखद हो, ठीक है, अनप्लीजेंट जिससे आपको मतलब दुख हो जाए, यानी कि कोई झटका लग जाना, ठीक है, किसी बात का मतलब झटका लग जाना, झटका लगना, ठीक है। तो जोल्ट मतलब क्या हो जाएगा, झटका। अगर इसका बात किया जाए सिनोनिम्स का तो सिनोनिम्स थंडर बोल्ट हो सकता है, बम सेल हो सकता है, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हो गए, थंडर बोल्ट और बम सेल। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, तो नेक्स्ट वर्ड है एनाथेमा, ठीक है। एनाथेमा वर्ड क्या है, एनाथेमा। एनाथेमा एक नाउन है। एनाथेमा क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है समथिंग और समवन that one vehemently dislikes, यानी कि कुछ या कोई वन वेहेमली डिसलाइक, जिसको क्या, जिसको वेहेमली कोई डिसलाइक कर रहा हो, यानी कि नापसंद कर रहा हो, तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो सकता है, अभिशप्त। क्या है, अभिशप्त हो जाएगा, ठीक है, अभिशप्त इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, अभिशप्त। और सिनोनिम्स की बात की जाए तो एबहोरेंट हो सकता है। एबहोर मतलब क्या होता है, एबहोर हम आपको बताए थे कि जो आपको बोर करता है उससे आप न, क्या करते हैं, एबहोर करते हैं, यानी कि नफरत करते हैं, ठीक है, हेट करते हैं। तो एबहोरेंट यानी कि जिससे आप कोई मतलब जिसे कोई नापसंद करता हो, हेटफुल, रिपग्नेंट और रिपेलेंट, ये सारे सिनोनिम्स हो गए इसके, ठीक है। हेटफुल, रिपग्नेंट और रिपेलेंट, इस सब का मतलब क्या होता है, मतलब कोई किसी को डिसलाइक करता हो, ठीक है, कोई, कोई या तो कोई इंसान है या वो कोई वस्तु हो। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, तो नेक्स्ट वर्ड है ऑगमेंट। ऑगमेंट क्या है, एक वर्ब है, ठीक है। ऑगमेंट क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to increase the amount, value, size etcetera of something, यानी किसी चीज़ के वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे साइज हो जाएगा, ठीक है, वैल्यू यानी किसी का वैल्यू या उसके साइज को क्या कर देना, या उसके अमाउंट को बढ़ा देना, इंक्रीज कर देना, अमाउंट, वैल्यू और साइज को क्या कर देना, इंक्रीज कर देना, ठीक है। तो ऑगमेंट मतलब क्या होता है, इंक्रीज कर देना, यानी कि बढ़ाना, ठीक है, बढ़ाना, चाहे वो आप उसके अमाउंट में इंक्रीज कर रहे हैं या वैल्यू में या साइज में। सिनोनिम्स इसका क्या हो सकता है, तो इंक्रीज हो सकता है, मेक लार्जर हो सकता है, एक्सपेंड हो सकता है या इनलार्ज होता है, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। वर्ड क्या है, ऑगमेंट। ऑगमेंट मतलब क्या होता है, बढ़ाना, इंक्रीज करना, ठीक है, एक्सपेंड करना, इनलार्ज करना, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए। इसका हिंदी मीनिंग बढ़ाना होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, तो नेक्स्ट वर्ड है डोवीटेल। क्या है, डोवीटेल। डोवीटेल की बात करें तो ये एक वर्ब है, ये क्या है, एक वर्ब है, ठीक है। डोवीटेल क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है फिट और cause to fit together easily and conveniently, यानी किसी चीज़ को फिट करना, ठीक है, कि वो एक साथ क्या रह सके, एक साथ फिट बैठ सके, फिट और कॉज टू फिट इजीली, जो आसानी से एक साथ क्या हो, फिट हो जाए, ठीक है, एंड कन्वीनियंटली, इजीली और कन्वीनियंटली, ठीक है, यानी कि मेल खाना, किसी चीज़ को एक साथ मतलब फिट आ जा रहा है तो वो क्या हो जा रहा है, उसके साथ मेल खा जा रहा है, ठीक है, तो मेल खाना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है, मेल खाना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात की जाए तो फिट इन हो सकता है, गो टुगेदर हो सकता है, कॉन्सर हो सकता है या फिर एग्री हो सकता है, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए। Fit in, go together, concur और एग्री, ये सारे क्या हो गए इसके सिनोनिम्स। वर्ड क्या है, डोवटेल।
अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है? आईसोर। क्या है? आईसोर। आईसोर एक नाउन है, ठीक है। आईसोर की बात करें तो ये क्या है? एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a thing that is very ugly specially a building. मतलब क्या हो, एक ऐसा चीज़ जो क्या हो बहुत ज़्यादा वेरी अगली हो, यानी कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो, स्पेशली ए बिल्डिंग। मतलब क्या, एक ऐसा मतलब जो बिल्डिंग हो जो देखने में काफ़ी क्या हो ख़राब हो, तो उसके लिए हम लोग आईसोर वर्ड यूज कर सकते हैं, ठीक है। आईसोर वर्ड यूज कर सकते हैं, जिसका हिंदी मीनिंग हो, हो सकता है कि दुख का कारण, ठीक है, दुख का कारण। मान लीजिए कि आप बिल्डिंग बनवाए घर का और वो मिस्त्री अच्छा नहीं बनवाया, ठीक है, जो भी वो कॉन्ट्रैक्टर था एकदम ख़राब बनवा दिया, और आप बहुत अच्छा सोचे थे कि हम इसका ऐसे डिजाइन करेंगे, क्योंकि सब किसी का ज़्यादातर मतलब क्या होता है किसी भी इंसान का कि वो पैसा कमा के उसका मेन सपना होता है कि एक अच्छा घर बनवाए, हमारी फैमिली खुशी खुशी रहे। तो अगर वो घर कोई मिस्त्री ख़राब बना देता है तो वो क्या हो जाएगा, दुख का कारण हो जाएगा हमेशा। आप मतलब जब भी देखिएगा आपको गुस्सा आएगा, आप मतलब दुख से भरे रहिएगा। तो आईसोर का हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, दुख का कारण। साइनोनिम्स देखा जाए तो ब्लॉट हो सकता है, ब्लेमिश हो सकता है, या फिर स्कार हो सकता है। ब्लॉट, ब्लेमिश और स्कार, ये सारे सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, आईसोर। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड है क्वांड्री। क्या है, क्वांड्री। क्वांड्री की बात करें तो एक नाउन है, ठीक है। क्वांड्री क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है स्टेट ऑफ परप्लेक्सिटी और uncertainty over what to do in difficult situation. यानी कि ऐसा स्टेट मतलब जो क्या हो, परप्लेक्स हो, परप्लेक्सिटी और uncertainty over what to do in a difficult situation. मतलब कभी कभी हमारे सामने क्या आ जाता है, कुछ ऐसा समस्या आ जाता है जिसमें समझ में ही नहीं आता है कि हम क्या करें क्या नहीं, यानी कि कोई डिफिकल्ट सिचुएशन आपके सामने आ गया और उस टाइम आप क्या हो गए, असमंजस में पड़ गए, ठीक है, या उलझन में पड़ गए। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, उलझन, उलझन या असमंजस, ठीक है, असमंजस। उस टाइम हमको कुछ भी समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें क्या नहीं, तो फिर हम किसी दोस्त, फैमिली या फिर किसी अपने से बड़ों का क्या करते हैं, हेल्प लेते हैं, उनसे सजेशन लेते हैं कि वो हमें सजेस्ट करते हैं कि अब ये करो, ठीक है। तो क्वांडरी इसके लिए वर्ड यूज कर सकते हैं कि ऐसा स्टेट जिसमें आप क्या होते हैं, मतलब डिफिकल्ट सिचुएशन में कोई भी एक्शन लेना मतलब आप नहीं ले पा रहे हैं, तो उस टाइम क्या करते हैं, किसी का राय लेते हैं, हेल्प लेते हैं, और लेना भी चाहिए अपने से बड़ों का क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस होता है, ठीक है। तो क्वांडरी का मतलब क्या हो जाएगा, उलझन या असमंजस, असमंजस, ठीक है। अगर इसका सिनोनिम्स देखा जाए तो सिनोनिम्स डायलेमा हो सकता है, प्रेडिकामेंट हो सकता है, डिफिकल्टी हो सकता है या परप्लेक्सिटी हो सकता है। डायलेमा, प्रेडिकामेंट, डिफिकल्टी और परप्लेक्सिटी, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, क्वांडरी। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, और आज के सेशन का ये लास्ट वर्ड है। वर्ड है स्पर। क्या है, स्पर। स्पर एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है प्रमोट द डेवलपमेंट ऑफ, यानी किसी चीज़ का डेवलपमेंट, यानी किसी चीज़ की जो विकसित हो रहा है तो उसको हम क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं, यानी कि उसको और ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं, ठीक है। तो प्रोत्साहित करना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है।
जैसे कोविड का टाइम भारत की कंपनी ने क्या किया कि कोविड का जो वैक्सीन बनाया, ठीक है, तो उसमें क्या किया, इंडियन गवर्नमेंट उसको स्पर किया, यानी कि प्रोत्साहित किया, ठीक है। तो प्रोत्साहित करना यानी कि स्पर करना, ठीक है। तो प्रमोट द डेवलपमेंट ऑन, तो इसके वजह से क्या हुआ कि हमारे जो इंडिया का जो वैक्सीन है वो सक्सेसफुल डेवलपमेंट हो गया और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव भी रहा। अगर इसके सिनोनिम्स देखा जाए तो सिनोनिम्स स्टिमुलेट हो सकता है, इंड्यूस हो सकता है, प्रोपेल हो सकता है या गल्वानाइज हो सकता है। इतने सारे इसके सिनोनिम्स हो गए, स्टिमुलेट, इंड्यूस, प्रोपेल और गल्वानाइज। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। आई होप सेशन पसंद आया होगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।